नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। RPSC 2nd grade S.St से रिलेटेड हमने आपके लिए सीरीज चला रखी है, जिसमें दर्शनशास्त्र की बात करेंगे। वीडियो नोट नंबर 9 है। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसे आप लोगों के साथ शेयर भी कर सकते हैं और शेयर करते भी होंगे। ठीक है, तो देखिए प्लेटो के नीतिशास्त्र की बात करेंगे इस वीडियो नोट में हम, और अरस्तु के नीतिशास्त्र की बात करेंगे। सुकरात के नीतिशास्त्र की बात हमने पिछले वाले वीडियो नोट में कर ली है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। 146 पॉइंट तक हम अब तक देख चुके इन टोटल वीडियोस में। 147 से हम शुरू कर रहे हैं। प्लेटो का गुरु कौन? सुकरात। एसपीए वाला फॉर्मूला आपको ध्यान होगा, सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे। और प्लेटो का शिष्य कौन? अरस्तु। 428 ईसा पूर्व में जन्म हुआ, 347 ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हो गई। ये इनका जीवन काल है। इन्होंने अपने जीवन काल में बहुत सी किताबों की रचनाएं की, बहुत सारे विचार दिए। तो देखिए इनकी एक रचना है महत्वपूर्ण, रिपब्लिक, जो प्लेटो की प्रसिद्ध रचना है। प्लेटो ने सद्गुण कितने माने दोस्तों? यहाँ पर 4 आंसर आएगा हमारा। और वो सद्गुण हैं कौन कौन से? देखिए विवेक है, साहस, संयम और न्याय। विवेक, साहस, संयम, न्याय, ये प्लेटो ने 4 सद्गुण माने हैं। क्लियर हुआ यहां तक? देखिए 150वां, सर्वोच्च सद्गुण इनमें माना है प्लेटो ने न्याय को। देखिए 4 सद्गुण तो मान लिए, विवेक, साहस, संयम और न्याय। लेकिन यदि बात आती है सर्वोच्च सद्गुण प्लेटो के हिसाब से कौन सा है, तो हम कहेंगे न्याय की। कैसे? यदि ये जो विवेक, साहस और संयम है, इनमें आपस में यदि तालमेल होगा, ये अपने अपने क्षेत्र तक सीमित रहेंगे, एक दूसरे के क्षेत्र में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, तो न्याय नामक सद्गुण की स्थापना हो जाएगी। देखिए न्याय जो सर्वोच्च सद्गुण है, ये भी दो प्रकार से है। सामाजिक न्याय की बात करें और व्यक्तिगत न्याय की बात करें। प्लेटो ने संपूर्ण समाज को कितने भागों में बांट दिया? 3 भागों में। चलिए देख लेते हैं वो 3 भाग कौन से हैं दोस्तों। तो वो 3 भाग हैं प्रशासक वर्ग, सैनिक वर्ग और मजदूर वर्ग। ठीक है, इन तीनों वर्गों में समाज को प्लेटो ने बांट दिया। अब देखिए इस प्रशासक वर्ग का जो सद्गुण है वो होता है विवेक, कि प्रशासक को विवेकी होना चाहिए, सैनिक को साहसी होना चाहिए और मजदूर को संयमित या संयम सद्गुण से परिपूर्ण होना चाहिए। यहाँ पर चौथा जो सद्गुण है सर्वोच्च, उसके लिए तो कोई वर्ग है ही नहीं। उसके लिए वर्ग इसलिए नहीं है दोस्तों, जब ये तीनों वर्ग अपने इन तीनों सद्गुणों से मिलकर कार्य करेंगे, एक दूसरे में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, इनका कार्य क्षेत्र किसी को दूसरे को हानि नहीं पहुंचाएगा, तो फिर समाज में अपने आप कौन सा सद्गुण स्थापित हो जाएगा? न्याय। I hope ये चीज आप यहाँ पे अच्छे से समझ गए होंगे। मैंने सरल से सरल भाषा में आपको बताने की कोशिश की है। यदि समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।
एक सौ छप्पन देखिए, प्लेटो का न्याय कौन सा है? नैतिक न्याय है। प्लेटो का न्याय कैसा है? नैतिक न्याय है। प्लेटो दर्शन में ये जो बात की गई है ना, ये प्लेटो का दर्शन है ना, ये प्लेटो कहते हैं कि ये अंतरात्मा की आवाज है। प्लेटो का दर्शन कैसा है? अंतरात्मा की आवाज है। ऐसे की ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं डायरेक्टली। जो फैक्ट क्वेश्चन आएंगे वो आपको ऐसे कैसे मिलेंगे, तो आप इनको अच्छे से तैयार कर लें। एक सौ अट्ठावन देखिए, प्लेटो की कुछ रचनाएं हैं यहाँ पर, अपोलोजी, क्रीटो, प्रोटोगोरस, और कुछ प्रमुख रचनाएं और हैं जैसे the Republic, the Statesman, the Laws, Symposium आदि। प्लेटो ने बहुत सारी रचनाएं की, ठीक है, जिसमें उन्होंने अपने अलग-अलग विचार लिखे। एक सौ साठ, दूसरों के कार्यों में हस्तक्षेप न करना ही न्याय है, ये किसने कहा? प्लेटो ने। तो आप ये चीज मान लीजिए, जब प्लेटो ने समाज को तीन वर्गों में बांटा, उन तीनों के लिए तीन सद्गुण निर्धारित किए, और उन तीनों वर्ग जब उन तीनों सद्गुणों का पालन करते हुए यदि वो समाज में कार्य करेंगे तो अपने आप चौथे सद्गुण न्याय की क्या हो जाएगी? स्थापना हो जाएगी। तो वहां पे हस्तक्षेप नहीं करना एक दूसरे के काम में, वही क्या है? न्याय की स्थापना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर अरस्तु के नीतिशास्त्र की। अरस्तु का जन्म तीन सौ चौरासी ईसा पूर्व में हुआ, मृत्यु तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में हुई। इनका जीवन काल हम कह सकते हैं तीन सौ चौरासी से तीन सौ बाईस ईसा पूर्व तक है। ठीक है, Political Science के चैप्टर्स में आपको इन सब के बारे में मिल जाएगा, प्लेटो के बारे में भी, अरस्तु के बारे में भी। राजनीतिक दृष्टि से मैंने वहां पे पढ़ाया अच्छे से। राजनीति विज्ञान की प्लेलिस्ट मैं आपको दे दूंगा, जिस पे क्लिक करके आप देख लीजिए सारी वीडियोस, यदि आप फर्स्ट ग्रेड की भी तैयारी कर रहे हैं तो। और हाँ, लिंक आप शेयर कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए एक सौ इकसठवां है, अरस्तु ने एकमात्र बौद्धिक सद्गुण किसको माना? यहाँ पर बौद्धिक सद्गुण की बात हो रही है तो वो है विवेक को। वहीं साहस, संयम और न्याय को क्या माना? नैतिक सद्गुण। ठीक है, प्लेटो ने अभी हमने देखा था कि भाई न्याय को क्या माना था? नैतिक सद्गुण। तो यहां पर अरस्तु दो भागों में बांट देता है, एक तो बौद्धिक सद्गुण और एक नैतिक सद्गुण। सद्गुणों को दो भागों में बांट दिया अरस्तु ने, बौद्धिक और नैतिक। तो बौद्धिक में केवल विवेक को रखा है और नैतिक में साहस, संयम और न्याय को रखा है। क्लियर हुई ये चीज? यहाँ पे पॉज करके देख लीजिएगा आराम से। नेक्स्ट देखिए एक सौ तिरसठ, निकोमियन एथिक्स रचना किसकी है दोस्तों? अरस्तु की। फैक्ट क्वेश्चन है ये तो, ये हो चुके दोनों। एक सौ चौसठ देखिए, अरस्तु का न्याय क्या है? अरस्तु का न्याय आधारित है समान वितरण प्रणाली पर। अब देखिए, समान वितरण प्रणाली से आप ये मत समझिए बिल्कुल भी कि सभी को, स्त्री पुरुष बच्चे बूढ़े सभी को एक ही प्रकार से व्यवस्थाओं या फिर सुविधाएं दे दी जाएं।
अमीर गरीब सबको एक ही प्रकार से सुविधाएं दे दी जाएं। ठीक है, हमारे यहाँ पर राशन वितरण होता है सरकार की तरफ से, तो गरीबों को होता है, अमीरों को होता है क्या? नहीं, गरीबों को होता है। वो क्यों? समानता लाने के लिए। ऐसा नहीं है कि गरीब है तो इसलिए उनको राशन दिया जा रहा है, नहीं, समाज में समानता बनी रहे, समानता लाने के लिए वो समान वितरण प्रणाली लागू की गई है कि जो जितना कमजोर है ना उसे उतनी ही सहायता देकर समाज के स्तर पर बराबर लाया जा सके। तो यही है समाज वितरण प्रणाली, जो जितना कमजोर उसे उतनी ही सहायता दी जाए। तो इसके पक्षधर थे कौन? अरस्तु। यही इसी को वो न्याय मानते थे। अब अरस्तु किसके गुरु थे? सिकंदर के। अरस्तु का प्रसिद्ध ग्रंथ है पॉलिटिक्स। ठीक है, अरस्तु का प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा है? पॉलिटिक्स। अगर मैं पूछ लूं आपसे प्लेटो का प्रसिद्ध ग्रंथ कौन सा था, तो रिपब्लिक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, अरस्तु का दंड क्या है? निषेधात्मक पुरस्कार के रूप में जाना जाता है। अरस्तु के दंड को निषेधात्मक पुरस्कार के रूप में जाना जाता है। एकदम फैक्ट क्वेश्चन से मैं आपको बता रहा हूं यहां पर। नेक्स्ट देखिए एक सौ अड़सठ, अरस्तु ने ईश्वर को क्या कहा? अचल गति दाता। अरस्तु ईश्वर को अचल गति दाता के रूप में प्रदर्शित करते हैं, कहते हैं, बताते हैं। एक सौ उनहत्तर, अरस्तु के अनुसार मनुष्य सद्गुणी बनता है कैसे? निरंतर अभ्यास से। यदि मनुष्य निरंतर अभ्यास कर रहा है तो वो क्या बन जाएगा? सद्गुणी। अरस्तु मनुष्य के सद्गुणी बनने के लिए कहते हैं कि निरंतर अभ्यास प्रणाली उसको सद्गुणी, सद्गुण को प्राप्त हो जाता है, सद्गुणी बन जाता है। तो ये चीज फैक्ट है, ध्यान में रखिएगा। एक सौ सत्तर देखिए, अरस्तु का मुख्य ध्येय क्या है? ध्येय की बात आ गई है यहाँ पर, तो इसका ध्येय है कि भाई एकाधिक या बहुमुखी विश्व जिसमें हम रहते हैं वहां पर हम हमारे द्वारा ज्ञान की क्या की जाए? सुरक्षा। यही हमारा क्या है? ध्येय। तो ज्ञान की सुरक्षा करना पूरे विश्व में, समाज में, देश में, जहां भी हम रह रहे हैं, ये अरस्तु का मुख्य ध्येय है। अरस्तु के नीति शास्त्र का मुख्य ध्येय है। ये चीज हमें ध्यान में रखनी है। तो इस वीडियो नोट में दोस्तों हमने प्लेटो और अरस्तु के नीति शास्त्र के बारे में पढ़ा। एक सौ सत्तर पॉइंट तक हम कंप्लीट कर चुके, नौ वीडियोस हम आपको प्रोवाइड करा चुके। वीडियो छोटा या बड़ा होना जरूरी नहीं है, वीडियो में जो कंटेंट है वो कितना काम का है ये महत्वपूर्ण होना चाहिए। एक घंटे में पढ़ा दूं रामायण, समझ में आई नहीं दस मिनट का, और जी पढ़ाने वाले पाँच मिनट पढ़ाते हैं और बिल्कुल वो चीज़ें एकदम फैक्ट होती हैं और समझ में भी आती हैं। तो वीडियो छोटा बड़ा होने से कुछ नहीं होता दोस्तों, उसमें जो भी हमें कंटेंट दिया गया है वो हमारी परीक्षा के लिए, हमारी तैयारी के लिए लाभदायक होना चाहिए। ठीक है, तो इसी प्रकार से हम आपके लिए वीडियो नोट्स लाते रहेंगे। जहां हमें आवश्यकता पड़ेगी बड़ा वीडियो नोट बनाने की बिल्कुल बनाएंगे, जहां पड़ेगी बिल्कुल छोटा बनाने की बिल्कुल छोटा बनाएंगे, इसमें कतई कोताही नहीं बरती जाएगी। ठीक है, तो वीडियोस आपके लिए रेगुलर आएंगे।
बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने जितने भी सोशल साइट्स हैं उन पर शेयर कीजिए भाई, ज़रूरतमंदों के पास इस, इनको पहुंचाइए। तो वीडियो नोट देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में।